पेरे साथ अन्याय वाई शिर्क का तावूद से वो तालुक नहीं है उन्हों अलग अलग होते हैं? जो किसी भी लेवल के उन्होंने बांधा है या कोई भी बुज़र्द बाबा बांधे जाए वो कालीडारी वाला हुई या सेफेड़ी वाला हुई शिर्क का लवाज शिर्क के लवज से हीकुरान में है तावूद का लवज अलग से है यह उन्ही भी लुज़र्द को मानते हुए इसको शिर्क का मदलव बता है किसी और जीज़ की अन्दर लग की खुसिषियत में किसी और बन्दे को या गैर अल्ला को, कोई भी एक पत्थर को, नूर्थी को, सूरज को, चांद को, इंसान को, उसके अल्द ताला के एक कंपाप्मेंट के अंदर बुसा देना, अल्ला को मानते हुए, इसको शित कहते हैं, कोई ताभूत अपने तोर पे, इसको अपने आपको रब के अलावा, अपना इंडिपेंडेंट पॉलिसी में बनाना जुरूरी होगा, अगर एक बंदे को ताभूत मानते हैं, तो शिक नहीं होता, वो टोटल अलुएट उसको दे रहे होता, इसको ताभूत कियाता, कि अलावा कोई बन्दा क्लेम करते हैं, कि मैं हो पॉलिसी में कर, ये नहीं कहता कि अलावा भी तो मैं भी, भाई, आपका नौलिज तो कमाल का, कुराने पाक आपकी मर्दी करनी होगा, मिर्जा साथ, कुराने पाक को बिजान के अंदर अपने जहन को दुरस रखते हो, जैसा है, वैसे एक्स्प्लें करें, हारे चीज, जो आपको पुरी लगती है, उसका वो मतलब नहीं है, कि कुरान में बाट में जो चीज गलगी गए, ये रबजस्ती करना, कुरान के उपर ये बहुत फाइन लाइन को कुरास करना है, इत्यार करें, अगर आपके दिल में तज़किया की थोड़ी रमक बाती है हुसки तक बाती है, वो वीडियो देखतो लें मेरे भाई, इस ये शौरत-निसा की आयति फिटी वन के कॉंटेक्स्ट में जिससे मैं बार मैं तरतीम कवर करूंगा, मैंने एक इंट्लेक्श REAL तरतीम रखी एंप्ना रृएंगा, का मन अबता रहो सही बुहारी के अंदर एक हदीश मुझूद है सूरत अनिसा की आएट नमर 51 के कॉंटेक्स्ट में जिसमें तागूत और जिब्थ की दो वर्ड आएट है स्यद्रा अमर फारूक नदियल्लाव ताला नहों से जब पूछा गया तो उन्होंने फर्माया यहां जिब्थ से मुराद बुत है और तागूत से मुराद शेतान है और वो शेतान के एजेंट काहिन लोग हैं जिन से जाकर लोग फैसला करवाया करते थे नभी असलाम ने मदीने में एक रियासत कायम कर ली थी जिसके हेड आप थे चीफ जिस्टिस भी आप थे हुक्वरान भी आप थे और मुसल्मान हों या नौन मुसलिम वो अपने फैसले आपसे करवाते थे क्योंकि आज वाला अदालती नजा मुझूद नहीं था कवैली सिस्टम था उसमें एक बड़ा होना जरूरी था और वो नभी लिस्टाम थे और ये पूरे कंसेंसिस के साथ हुआ था इसके पीछे दो-तीन साल की मेनत थी फिर नभी लिस्टाम को मदीनशी बुलाया गया और उनने का ठीक है आप हमारे उकुरान है उसके बावजूद जब उन्होंने अपनी मर्जी का क्यों फैसला लेना होता था तो उन काईनों के पास जाते थे इनसानों में चुबे वे शियातिन के पास जाते थे अल्ला ताला ने फिर उसे कंडेम किया कि ये तावूद से जाके फैसले करवाते हैं इनका काम था रसूल्ला से फैसला करवाते हैं तो सरकार वो तो आप लोग भी निवियान कर रहें सबसे बड़ी क्लास ये है कि ताहूद ये है कि अल्ला के मकाबले पर किसी और दीन को मान लिया थै इस दीन में मुश्किल कुशा हाजद रवा अल्ला है और उस दीन में बज़र्ग बाबे है इसमें आकर रहनमा मुहमुद रुसुला है जिनकी कबर मदीने में है अल्ला हूद रुसुला है और उस दीन में इनके बाबे जो तालिमात देते हैं वो दीन है बाकी सारी जीने चोटी है और बेशक हमने हर अमत में कोई ना कोई रसूल भेजा एक बन्यादी दावत के साथ अनिअबुद लौह के अबादत करो सिर्फ अल्लह की वजदानिबु तागूत और इजितिनाब करो तागूत का यानि अबादत अल्लह की और ल्लह के मुकाबले पर किसी की अबादत नी करनी अब मुझे खुद बताईए आप अमानदारी से अनिअबुद लौह के साथ जब वजदानिबु तागूत आ रहा है तो जब तक आप ये नहीं बताएंगे कि कौन कौन सी चीजें बड़ा बड़ा शिर्क हैं आप तागूत की पेचान किस ना करवा सकते हैं अल्ला की अबादत के मुझाबले पर तागूत की अबादत वो तागूत शैतान भी हो सकता है अल्ला के मुझाबले पर कोई नजाम भी हो सकता है अल्ला के मुझाबले पर कोई बजब बाबा जिसे आपने मुझकिल कुशा माना हुए किसी भी फॉर्म में बोट भी हो सकता है बरहले इस आयत के कॉंटेक्ष में एक हदीस बड़ी इंपॉर्टन है जो सुरह अतौबा की आयत नमबर 31 के कॉंटेक्ष में इमाम तिल्मजी ने नकल की है यहूदो नसारा ने बावजूद इसके के प्यंबरों के मानने वाले थे अल्ला को छोड़कर अपने अलमा और अपने बाबों को अपने रब मान लिया था तो देख ले आप कह रहे थे ना कि बाबे की तुम इस बाड़ ले जाए तागूत इस तो देख लो कुरान में लिखा वाए कि नभीों के मानने वालों ने इत्ख़ू अभारहूं वर रुखबानहूं अभार कहते हैं वो उल्मा जो इल्म की गड़ाई में उत्रे हों कि मानने वाले पिगंबर के हैं और खुदा बना लिया है अपने अलमार वज़ूर को जाहरा है जब आपके अलमार वज़ूर केंगे कि अलमार से पूछ पूछ के चले हैं तो एई रिजर निकलेगा ना अलमार से जरूर पूछ के चले हैं लेकिन ये पूछे अधी इबन हातिम जो मशूर फियाज हातिम ताई के बेटे थे वो मुसल्मान होगे उनके वाले साथ क्रिस्चन थे वो नभी असलाम की बेसर से पहले फोट होगे ये मुसल्मान हुए गले में सलीम लटकाई भी थी इसी हाल में हुजूर के पास पेश हुए एका यारसुल्ला पुरान में एक ऐसी आयत है जो मुझे खटकती है हुजूर में पूशा कौन सी तो उन्होंने यही आयत पड़ी इत्ख़दू अहबारहुम रहुबानहुम अर्भाब मिन दूनिल्ला कि यहुदों नसारा ने अपने अलमा और अपने सूफियों बजूर्बों को ख़दा मान लिया था अल्ला के मुकामले पर तो उनके यह रसुल्ला हमने तो कभी अपने अलमा की अबादत नहीं की थी इसका मतलब है कि नबी असलाम के जमाने में ऐसे क्रिस्चन मुझूद थे जो मौहिद थे आज भी है यूनिटेरियन उन्हें कहा जाता है आज भी मौहिद क्रिस्चन मुझूद है मैंने वो जब उसको मर्मनी अमैनुल को जवाब दिया था बिशफ को तो मैंने बताया था आज भी दुनिया में बहुत तोड़ी तदाद में जो एक ख़दा के मानने वाले क्रिस्चन है नबी असलाम के जमाने में बहुत से थैसे हातिम ताई भी मौहिद थे वो दीन फिद्रद पर मरे हैं वो रदी अल्लावन हो है नबी असलाम की दावत तक नहीं पहुची थी वरना वो भी मुसल्मान रहते हैं उपका बेटा मुसल्मान हुआ है और वो आगे पूछ रहा हमने तो कभी अपने बजल्गों को पिखमरों को उनके अरसुल्ह सही था फरमाएं यहीं उनको रद बनाना है शरीयत का कस्टोडियन अल्ला है और उसकी अजाज़त से पिखमर वो पिखमरों के इलावा अगर कोई बंदा बड़ से बड़ा बज़ूर्ग अपना लुचफराई करने की कोशिश करेगा वो गुमर्य का दरबा भाधा खोलेगा तो नबी लिस्लाम ने कुछरी यह की कि कि अलमा और सूफियों के फत्मों को कुरान और forever जो हो या वही की तेरीयत के खिलाफ हो मानना गोया उन्हें रबब बनाना है यानि नबी असलाम पता है के कह रहे थे? अधी इबन आत्म तुमने कर लेना था गोर हाँ, कि किताबों का खुदा और है और तुम्हारे बाबों का खुदा और बिल्कुर यही कह रहे थे जूदू अधी इबने हातिम अगर आज का कोई ब्रेवी दोबंदी होता न तो कहते है रसुल्ला, उल्मा से ही तो पूछ के फिर दीन सीखना है न मैं तो आम आद्मी हूँ, आम आद्मी तो चाहिल होता है, वो कैसे दीन असल करें एड़ी इन से फरमाओ, अगर मुछ से बैस करनी है और तुम कुरान को नहीं मानते हैं, इतुनी बिकिताबिम मिन गबल हादा, इस किताब से पहले कोई और किताब तुमारे पास लगी है न, वो ले आओ, उससे बात कर लेते हैं या अन्बिया के इल्म के आसार, या सुनत, आहदीस, तुम्हारे पर हम रोकी, इनकुन तुम सादिकीन, अगर तुम सची है, इसमें नबी लस्ताब को क्या सिखाया गया, किताब और इल्म, इतुनी बिकिताबिम मिन गबल हादा, वफारतिम मिन इल्म, तो सरकार यही दो पुमसले इल्मी किताबि, कहते हैं का या मरने से पहले, या मुसल्मा कर ले इस पे गोर, जी तें मुझी में लिखावा है, अधीम ने खातिम, तुमने खर ले नहादा खौर, किताबों का खुदा, और है, बाबों का खुदा, और. हर चीज قرآن सुनत से थाबित है तो यह में आयत मुबारका यही थी बाकि इसके जहल में है जितने साथ रेफरेंसिस है यह एक आयत कवर करना काफी है पूरी दुनिया में जब तागूत डिसकस होता है पूरी दुनिया में जब भी कोई आयत को डिसकस करता है टॉप पे जिस आयत को डिसकस करता है वो यही है सुरत उनाहिल की आयत नमर 36 क्योंके इसमें तमाम अंबिया की दावत का फुलास है हर उमत में कोई ना कोई रसूल भेजा हमने एक मुनियादी दावत के साथ अबादत अल्ला की होगी और अल्ला के मकाबले पे हर हस्ती से इज्टिनाब करना है जो मकाबले पे खड़ी है तो अज़रत उमर ने उन्हें तागूत का भाते है अब उन काहिन के एक वेलेंट वो बाबे है वो उल्माई सू है उनकले में सलीव लटकी वी थी वो हात्मताई के बेटे थे क्रिस्चन थे मुसल्मान हुए उनने का या रसुल्ला कुरान में एक आयत मुले खड़ती है सुरह तोबा की आयत नमर 31 इत्तख़ू अहबारहुम रुभानहुम अर्बाबम में दूनिल्ला यहुदों नसारा ने अपने जोगियों और सूफियों अहबार और रुभान या उलमा और जो गोशा निशीन राहिब लोग है उन्हें ख़दा मान लिया वा था अल्ला के मुकाबले पर तो हमने तो कभी अपने बज़र्गों की पूज़ा नहीं की उनके फत्वे जो पहलन में पूरा नजाम था वो तागूती नजाम था तो बाबे उलमा इसू ये खुद भी तागूत है इनकी दीवी तालिमात तागूती नजाम है क्योंकि ये अल्ला के मुकाबले बे खड़े बे और मज़े की बात देखें पूस से जखेंशा है कि आपने उलमा के फत्वों को अंदे बनके नहीं माना तो उलमा यानि लुमा इसू और सूफिया जिन्होंने शीर्क पहलााख अपने नामों के कल्में पढ़ाये ये खुदा के मकाबले के ऊपर खड़े हुए ये मिंदून इल्ला भी हैं ये तागूत भी है और शितान की तालिमात सिखाने की वरजा से ये तागूती सिस्टम को एस्टेबिश करने वाले हैं और ये खुद भी तागूती सिस्टम है, ये सारी बाते में एक बड़ दुरूसत है, और मैंने अपनी बात के सबूत में, सुरह तुमनाहल की आयद, सुरह अंगिसा की आयद, बुखारी की अधीस, और तिन्मजी की अधीस, ये सारी चीज़ें आपके सामने रखें,